नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एडवांस इंजीनियरिंग क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। डियर स्टूडेंट्स, हम लोगों ने अपनी लास्ट क्लास में Vedic Period के बारे में डिस्कस किया था कि Vedic Period क्या था और वहाँ पर कौन-कौन से चेंजेस आए थे। आज हम उसी Vedic Period का डिटेल, अ, डिस्कशन करेंगे, अ, to understand more facts related to Vedic and later Vedic period. आज हम उसको लेक्चर को शुरू करने वाले हैं। ये सारे जो लेक्चर्स हैं इसका एक, अ, मोटिव है कि आप पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बारे में, हिस्ट्री के पर्टिकुलर सेगमेंट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा, अ, तथ्यों को, फैक्ट्स को समझ पाएँ। To make right your questions which are expected to be put up in your examinations related to general study section, particularly Indian history section. तो इतिहास, भारतीय इतिहास से संबंधित जो भी तथ्य आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन तथ्यों को सटीक समझने के लिए, आपको सटीक समझने के लिए, आपके नॉलेज को विकसित करने हेतु ये लेक्चर्स तैयार किए जा रहे हैं। ओके, चलिए देखते हैं Vedic Period के बारे में। जैसा कि हम अपने प्रीवियस लेक्चर में भी समझ चुके हैं Vedic Period and later Vedic period. तो ये हमने पहले भी बताया था कि जो Vedic Period है उस Vedic Period के दो सेगमेंट हुए, एक Vedic Period और एक later Vedic Period. तो फर्स्ट पीरियड को कहते हैं ऋग Vedic Period और दूसरे वाले को कहते हैं later Vedic period, rather post Vedic period, post Vedic period. Got it? चलिए शुरुआत करते हैं। Introduction, Rig Vedic and post Vedic, rather later Vedic, later Vedic period. तो यहां पर लिखा हुआ Rig Vedic and later Vedic periods were two different segments of Vedic periods. Both periods had different views in aspect of social, political, economic and religious with changes. तो ये किसी भी पीरियड के एक कालखंड था जिसके हमको सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक बिंदुओं को समझना था। ऋग्वैदिक और बाद के वैदिक काल, वैदिक काल के दो अलग-अलग खंड थे जहां पर परिवर्तनों के साथ-साथ सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक पहलुओं को अलग-अलग विचार के रूप में परिभाषित किया गया। यानी आप ये समझ के चल सकते हैं कि जो ऋग्वैदिक पीरियड है वो ऋग्वैदिक पीरियड 1500 बीसी to 1000 BC almost. इस पीरियड में क्या-क्या सामाजिक व्यवस्थाएँ थी, क्या-क्या धार्मिक व्यवस्थाएँ थी, ये समझना है। और जो later vedic period था, उस later vedic period में 1000 बीसी टू 600 बीसी के बीच में कौन-कौन सी सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक व्यवस्था, व्यवस्थाएँ थी, विशेषताएँ थी, ये हमको समझने हैं। ये दोनों ही सेगमेंट हमको कवर करने हैं। Let's start, देखते हैं। यहाँ मैंने आपके, अ, उसके लिए सिंप्लिसिटी करने के लिए इसको अलग-अलग सेगमेंट में तैयार किया है। ये है हमारा ऋग्वैदिक डिस्क्रिप्शन और ये है हमारा पोस्ट वैदिक डिस्क्रिप्शन। तो आइए हम इसको समझते हैं। और पहला है हमारे पास सोशल स्ट्रक्चर, सामाजिक संरचना कैसी थी ऋग्वैदिक काल की और पोस्ट vedic period की। देखते हैं, पहले ऋग्वैदिक में देखते हैं क्या थी। During Rigvedic period family was male dominant. इसको कहते हैं परिवार कैसा था, पुरुष प्रधान, यानी पुरुष ही परिवार का मुखिया होता था, जैसा आज भी होता है मेल डोमिनेंट, तो ये उस समय से चला रहा है। वर्ण system was based on karma, तो ये किस पे आधारित थे, कर्म पर आधारित थे, यानी जो व्यक्ति जैसा काम करेगा वैसा ही उसका वर्ण होगा। और उस समय के पाए जाने वाले वर्ण कौन से थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र, ये चार वर्ण होते थे। यानी समाज पूरा चार वर्णों में डिवाइड कर दिया गया था और चारों वर्णों को ऊपर से नीचे क्रम में रखा जाता था। टॉप मोस्ट पर ब्राह्मण, उसके बाद क्षत्रिय, उसके बाद वैश्य और सबसे नीचे शूद्र। यानी शूद्रों की सामाजिक स्तरीकरण में सबसे निम्न स्थिति थी। अच्छी बात यह थी कि वहां पर इन वर्णों का जो, अ, डिवाइ-, डिवीजन है, सेगमेंटेशन है, ये किया जाता था उनके द्वारा किए जाने वाले कार्यों के आधार पर। It means there was mobility, everyone was free to change his और her caste by changing his और हर ऑक्यूपेशन। लोग अपना काम बदल के, पेशा बदल के, अपना व्यवसाय, अपना वर्ण बदल सकते थे। तो कर्म पर आधारित थी और इसलिए इसको कहते हैं गतिशीलता थी इसमें, गतिशीलता, और इसको अन्य शब्दों में हम लोग कह सकते हैं परिवर्तनशीलता थी, परिवर्तनशीलता थी, यानी लोग अपना वर्ण परिवर्तित कर सकते थे। तो ये स्थिर नहीं था। नंबर दो, ये स्थिर नहीं था, ठीक है। इसके बाद है कि उस समय सती प्रथा, बाल विवाह, पर्दा प्रथा, ये प्रैक्टिस में नहीं थे।
ठीक है ना, ये किसी प्रकार की प्रैक्टिस में नहीं थे, इनका प्रैक्टिस से कोई मतलब नहीं था। तो मतलब ये उस समय नहीं होते थे और इनका समाज में होना सामाजिक बुराइयाँ हैं। तो ये कह सकते हैं कि उस समय समाज में बहुत सारी ऐसी बुराइयाँ नहीं पाई जाती थी जो बाद के समाजों में उत्पन्न हुई, जैसे सती प्रथा, पर्दा प्रथा, बाल विवाह। आज भी ये सारी बुराइयाँ के रूप में ही व्याप्त हैं समाज में, जहाँ होती हैं उनको बुराइयों के रूप में ही समझा जाता है। तो इनकी उपस्थिति उस समय नहीं होती थी ऋग्वैदिक पीरियड में। और ये पीरियड कौन सा है, जैसा हम आपको समझाए थे, ये है 1500 टू 1000 बीसी। और इधर वाला पीरियड कौन सा होगा, 1000 टू 600 बीसी, यानी कि वैदिक काल के प्रारंभिक काल में ये सब चीजें नहीं थी। Next, fooding behaviour was of both kind, non veg and veg, यानी मांसाहारी और शाकाहारी दोनों ही प्रकार का भोजन चलता था उस समय। ये भी अच्छा सेगमेंट है कि भोजन को लेकर के किसी प्रकार का कोई सेगमेंटेशन नहीं था। शाकाहारी लोग भी भोजन करते थे और मांसाहारी लोग भी समाज में पाए जाते थे। Next, playing ludo and going on hunting trips. Ludo का मतलब है चौसर खेलना, हंटिंग ट्रिप्स का मतलब है शिकार खेलना। ये सब मनोरंजन के साधन होते थे उस समय, ये सब मनोरंजन के साधन होते थे। ठीक, Gargi, Maitreyi, Apala, Ghosha, Sikta were notable female figures. ये उस समय की पढ़ी लिखी महिलाएँ थीं। इसका मतलब यह है कि उस समय की महिलाएँ शिक्षित थीं, महिलाओं को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था और महिलाएँ शिक्षित थीं, महिलाएँ शिक्षित थीं। ठीक है, सेम चीजें हैं। परिवार पुरुष प्रधान था, वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी, सती प्रथा, बाल विवाह, घूंघट प्रथा व्यवहारिक रूप से नहीं थे। दूध पिलाने, दूध पिलाने का व्यवहार मांसाहारी दोनों तरह का था। फीड, फूडिंग बिहेवियर यानी दूध पिलाने मतलब मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार का भोजन पाया जाता था। एक, एक खेल खेलना और शिकार पर जाना मनोरंजन के साधन थे। गार्गी, मैत्रेयी, अपाला, घोषा, सिकता, ये सब उस समय की पढ़ी लिखी महिलाएँ थी। तो ये सब जो समाज था, ये समाज हमको देखने को मिला ऋग्वैदिक पीरियड में। अब यही समाज इस पीरियड में आकर के कौन-कौन से चेंजेस के साथ इमर्ज हुआ, इसको देखते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि फैमिली वाज मेल डोमिनेंट, तो देयर वाज नो चेंज। जैसा उस समय था पुरुष प्रधान, यहाँ भी पुरुष प्रधान व्यवस्था ही है, तो ये पुरुष प्रधान है और यहाँ भी पुरुष प्रधान है। Next, world system was based on birth, जो वर्ण सिस्टम है, अब यहाँ पर एक बड़ा चेंज देखने को मिला, इसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है कि वर्ण सिस्टम बर्थ पर हो गया और यहाँ पर किस पर है? कर्म पर है। तो ये है कर्म पर और यहाँ पर हो गया जन्म पर। तो जब कोई व्यवस्था जन्म पर आधारित हो जाती है तो वो कैसी हो जाती है? स्थिर हो जाती है, स्थिर। अब इसमें गतिशीलता नहीं होगी, जो आपका वर्ण है वही बना रहेगा, आप उसको परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। यानी आपके जन्म से ही यह तय हो गया है कि आप किस वर्ण के हैं। पहले आपके कर्म से तय हो रहा था कि आप किस वर्ण के हैं। तो यहाँ भी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र ही रहेंगे, लेकिन अब उनमें चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है। Fooding behaviour was of both kind, मांसाहारी और शाकाहारी, ये दोनों ही प्रकार का भोजन अस्तित्व में था, उस समय भी पाया जाता था। सेम वही, no change. Playing ludo and going on hunting trips, यानी शिकार खेलना और चौसर खेलना, ये यहाँ भी पाए जाते थे। तो सोसाइटी में there was change, there was only one change, that was the change of change of base for वर्ण सिस्टम। वर्ण सिस्टम का जो आधार था वो बदला है और कुछ भी चेंजेस नहीं हुए। तो वर्ण सिस्टम का आधार क्या चेंज हो गया है? कर्म से हट करके जन्म पर हो गया है। इसका मतलब है कि यहाँ वर्ण व्यवस्था कैसी थी? खुली, ओपन, और यहाँ वर्ण व्यवस्था कैसी हो जाएगी? बंद, क्लोज्ड। ये वर्ण व्यवस्था यहाँ पर हो जाएगी। बंद व्यवस्था वही है जिसमें कोई आ जा नहीं सकता है। और पहले वर्ण व्यवस्था खुली थी, कोई भी उसमें आ जा सकता था, तो वर्ण व्यवस्था खुली थी। अब वर्ण व्यवस्था कैसी हो गई है? बंद हो गई है। समझ गए? तो ये चेंजेस हमको देखने को मिला यहाँ पर। नेक्स्ट, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर की बात करते हैं। इकोनॉमिकली क्या था वहां पर? तो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो ऋग्वैदिक पीरियड में मुद्रा व्यवस्था तो थी नहीं, हाँ वस्तु विनिमय पाया जाता था, जिसको कहते थे बार्टर सिस्टम। वस्तु विनिमय को बार्टर सिस्टम, यानी हम सर्विस और वस्तुओं के बदले सर्विस और वस्तुएं कर लेते थे। जैसे कोई हमको कोई वस्तु दे रहा है तो उसके बदले कोई काम करवा सकता था, हम किसी को कोई वस्तु दे करके काम करवा सकते थे, या उसके यहाँ हम काम करके अपने यहाँ काम करवा सकते थे। तो बार्टर सिस्टम आपने गांव में भी देखा होगा, बहुत कॉमनली देखा जाता है, बहुत छोटे छोटे सेगमेंट। नेक्स्ट, इस समय यहाँ पर एक सिक्का चलता था जिसको कहते थे निष्क। निष्क नामक सिक्का चलता था, और ये सिक्का किसका होता था? गोल्ड का। ये सिक्का नहीं होता था एक्चुअली में, एक सोने का टुकड़ा होता था, सोने का टुकड़ा जिसको लोग गले में पहनते थे, आभूषण होता था, एक ज्वेल होता था, ज्वेलरी आभूषण के रूप में गले में पहनते थे। लेकिन जब भी जरूरत पड़ती थी तो इसका, इसका यूज है वो एज ए करेंसी किया जा सकता था, मुद्रा के रूप में इसका प्रयोग देखने को मिलता है। जब भी जरूरत पड़ी तो मुद्रा के रूप में इसका प्रयोग किया जा सकता था। वैसे इसका प्रयोग गले में पहनने वाले आभूषण के रूप में किया जाता था। ठीक है, नेक्स्ट, ट्रेडर्स वर कॉल्ड पणी। उस समय व्यापार जल और थल दोनों ही मार्गों से होता था, जल मार्ग से और थल मार्ग से होता था, दोनों ही मार्गों से। और व्यापारियों को कहते थे पणी, पणी वर्ड यूज करते थे व्यापारियों के लिए। ठीक है, ये लिखा हुआ है, जल और थल दोनों ही मार्गों से होता था, व्यापारियों को पणी कहते थे। निष्क नामक सोने का टुकड़ा, यानी इसका मतलब ये था कि ऋग्वैदिक काल के लोग व्यापारिक गतिविधियों से अवगत थे। They were aware with the trade activities at that time. इसका मतलब ऋग्वैदिक काल में व्यापारिक गतिविधियां थी, बिल्कुल सही है, उसके प्रमाण भी हमारे पास, वाटर सिस्टम है, निस्क है, व्यापारी हैं, ट्रेड रूट्स हैं। तो ये सिस्टम हमको यहाँ देखने को मिला। अब इसी को हम लोग देखेंगे सिस्टम को कि पोस्ट Vedic Period में आते आते इसमें क्या चेंज हुआ। पोस्ट Vedic Period में इकोनॉमिक स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, जैसा वहां होता था ठीक वैसा यहाँ था। इसका मतलब यह है कि इस समय भी निस्क का यूज किया जाता था, इस समय भी ट्रेडर्स को पणी ही कहा जाता था, इस समय पे भी जो ट्रेड होता था लैंड और वाटर दोनों रूट से होता था। ठीक, तो जैसा वहां चला आ रहा था ये यहाँ भी चला रहा है, इसमें बहुत बड़े चेंजेस देखने को नहीं मिले। तो the economic structure of Rigvedic, entire Vedic period was same, either we are talking about Rigvedic period और we are talking about later Vedic period. तो from Rigvedic to later Vedic period economic circumstances and structures, structure was same, उसमें कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिला है। तो ये हो गया हमारा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो हमको वहां से प्राप्त हुआ है। ठीक है, next, next is called political structure. Political structure जानते हैं, हमको ये पता होना चाहिए कि ऋग्वैदिक पीरियड में कबीले बहुत सारे आ गए थे। There was emergence of so many kabilas. तो जो कबीलों का अस्तित्व था, बहुत सारे जो कबीले आ गए थे, उन कबीलों का एक, अ, सिस्टम था कि उन कबीलों को होल्ड करने के लिए, वहाँ के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को चलाने के लिए एक सिस्टम बनाया गया, उसे ही हम ऋग्वैदिक पीरियड का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के नाम से जानते हैं। तो समझते हैं उसको। ऋग्वैदिक पीरियड के कबीलों में क्या-क्या था। At that time जो कबीला थे, उन कबीला के जो प्रमुख थे उसके लिए वर्ड यूज किया जाता था राजन, उसके लिए राजन वर्ड यूज किया जाता था। बलि एट टाइम बाज कर, जो सब लोग कबीले के सरदार को देते थे सुरक्षा के बदले। उस समय सभा की बात करेंगे, समिति की बात करेंगे, विदत की बात करेंगे, भागदूत की बात करेंगे, तो इनको हम लोग ऐसे देखते हैं कि सभा उस समय एक श्रेष्ठ जनों की सभा होती थी, श्रेष्ठ जनों की सभा होती थी और इसे ही हम लोग, इसके जो मेंबर्स होते थे सभा के, उन मेंबरों को सभासद कहते थे, सभासद, या फिर उनको कहते थे सुजान, सुजान यानी श्रेष्ठ लोगों को कहते थे सुजान। और पूरे ऋग्वेद में इस सभा वर्ड का एट बार, आठ बार यूज हुआ है, एट टाइम्स, ये याद रखना है आपको। समिति की बात करेंगे तो ये आम लोगों की सभा होती थी, लेकिन राजा के निर्णय को बहुत प्रभावित करती थी। सभा केवल उन पर कंट्रोल रखती थी, सारे डिसीजन एक्चुअली में समिति करती थी। और समिति के जो लोग हैं उनको हम सुमंत कहते थे, सुमंत, ठीक है। और ऋग्वेद में इसका यूज नौ बार हुआ है, नौ बार इसका यूज हुआ है। विदत सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन है, ऋग्वैदिक काल से पहले से चली आ रही है विदत। और इसके जो मेंबर्स थे उनको विदेथा कहा जाता था। और विदेथा बहुत महत्वपूर्ण लोग थे, ये वही लोग होते थे जिनको हम लोग विदुष कहते हैं, बहुत ज्ञानी कहते हैं, जो एक्सपीरियंस्ड पर्सन होते थे। पूरे ऋग्वेद में इसका यूज बाईस बार किया गया है, ठीक। भागदुद, तो भागदुदबाज एक पोस्ट होती थी, राजा और उसके मंत्रियों में जो चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूशन करते थे, मिडिल मैन होता था, उसको कहते थे भागदूत। राजा और उसकी जो सभा है, समिति है, उस समिति के लोगों में जो भी चीज़ों का डिस्ट्रीब्यूशन होना है, जो भी निर्णय है उसका फिर से रिव्यू होना है, ये सारे कार्य करने की जिम्मेदारी किसकी होती थी? भागदूत की होती थी। तो इसमें आपके लिए फैक्ट बहुत है याद रखने के लिए। जैसे कबीला के प्रमुख को क्या कहते थे? राजन, तो राजन शब्द यहाँ पर था। बलि का मतलब क्या था? सुविधा या कर जो राजा को प्राप्त होता था। सभा श्रेष्ठ जनों की होती थी, सबसे उच्च होती थी, और इसका ऋग्वेद में जो डिस्क्रिप्शन आया है वो एट टाइम्स आया है। समिति की बात करेंगे तो ये आम लोगों की सभा होती थी, इसके मेंबर्स को सुमंत कहा जाता था, और ऋग्वेद में इसका नाइन टाइम्स यानी नौ बार उल्लेख प्राप्त होता है। विदत की बात करेंगे तो ये प्राचीन थी सबसे, और इसके मेंबर्स को विदेथा कहते थे, और इसका सबसे ज़्यादा बार बाईस बार हमको डिस्क्रिप्शन मिलता है। भागदूत एक दरबारी अधिकारी था, अधिकारी था जिस पर मंत्रियों के मध्य सामंजस्य बनाए रखने के वो दिए गए थे। अब आता है राष्ट्र। अगर हम राष्ट्रवाद की बात करेंगे तो उस समय पर जो राष्ट्रवाद है वो किसे कहते थे कि एक पर्टिकुलर टेरिटरी में, किसी भी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में अगर कोई किंग है, यानी कि जिसे हम लोग राजन कहेंगे, और किंग के अंडर में उसकी बहुत सारी प्रजा भी है, उसकी बहुत सारी प्रजा भी है, और उसमें एक वर्ड और था कि इस सारे जितने भी लोग हैं, ये कबीले के लोग हैं, ये जो कबीला है इस कबीले में लगभग एक ही निर्जातीयता के लोग रहेंगे। राजा, जन यानी निर्जातीयता, निर्जातीय यानी एथनिसिटी, निर्जातीयता के लोग, निश्चित भूभाग, निश्चित भूभाग, तो इसे कलेक्टिवली कहा जाएगा राष्ट्र। राष्ट्र इंग्लिश में हम लोग कह सकते हैं नेशन। तो ये कॉन्सेप्ट उस समय था। तो राष्ट्र वर्ड उस समय आ चुका था। राष्ट्र क्या होता ये भी हमने बताया कि राष्ट्र क्या था, कैसे काम करता था, समझ गए। तो ये वो सेगमेंट है जिसके बारे में हमको ये पता होना चाहिए कि ऋग Vedic Period में पॉलिटिकली कौन-कौन सी चीज़ें एग्जिस्ट करती थी। तो पॉलिटिकली कौन-कौन सी चीज़ें एग्जिस्ट करती थी, उनके लिए क्या-क्या प्रावधान किए गए, किस किस प्रकार से उनका डिस्क्रिप्शन मिलता है, ये चीज़ें यहाँ हमको पता होना चाहिए ऋग्वैदिक काल के बारे में। जैसे राजन, बलि, सभा, समिति, विदथ, भागदूत, राष्ट्र। अब यही पॉलिटिकल सिस्टम जब पोस्ट Vedic Period में पहुंचा तो वहां पर क्या-क्या चेंजेस देखने को मिले। पहली बार यहां पर एक शब्द यूज हुआ जिसका नाम था प्रथम बार महाराजाधिराज। महाराजा धीराज ये वर्ड देखने को मिला। राष्ट्र वर्ड पहले से चला आ रहा था तो ये पहले से नहीं कहा जाएगा। जन और जनपद का उदय हुआ। अब देखिए जन और जनपद क्या होते हैं। जैसे मैंने अभी बताया था कि राष्ट्र है, ये एक राष्ट्र है, ये एक राष्ट्र है, ये एक राष्ट्र है, ये एक राष्ट्र है, इसमें एक ही एथनिसिटी के लोग रहते हैं, यानी ये अलग-अलग प्रकार के क्या है, नेशन है। इसमें अलग-अलग एक ही कम्युनिटी, यहाँ पर कोई कम्युनिटी के लोग रहते हैं, यहाँ पर कोई कम्युनिटी के लोग रहते हैं, उन्होंने अपना नेशन बना लिया, अलग-अलग कम्युनिटी के लोगों ने अपने अपने नेशन बना लिए। अब इसके बाद क्या होता है कि पॉलिटिकल चीज़ें एक्वायर करना होता है किसी राज्य को अपने को प्रूव करने के लिए। अब यहाँ पर इस स्टेट के व्यक्ति ने इन सबको एक्वायर कर लिया, तो जब तक ये कॉन्सेप्ट है इसको हम लोग कहेंगे जन, और जब इसमें राजा वगैरह बैठ गया है तो इसको हम लोग कह देंगे जनपद। तो ये जनपद का सिस्टम हो गया। जब ऐसे ही जनपद मिलकर के अपने आप को कुछ जनपदों को मिला करके बड़े-बड़े एरिया फॉर्म कर लिए जाएंगे तो उसे हम लोग कहेंगे महाजनपद। तो ये महाजनपद होते थे, ठीक है। तो ये जनपद का कॉन्सेप्ट और महाजनपद का कॉन्सेप्ट इसी समय देखने को मिलता है। ये ऋग्वैदिक पीरियड का सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट है। पोस्ट Vedic Period में आते आते यहाँ पर ये चेंज देखने को मिले। बाकी आपको पता है सभा पहले से थी, समिति पहले से थी, ये भी अभी एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन पोस्ट Vedic Period में सभा और समिति का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा चेंज हुआ। सभा और समिति की जो पावर है वो बढ़ गई, यानी सभा और समिति के पास टैक्स लगाने और राजा को, राजा के निर्णयों को प्रभावित करने की शक्तियां भी आ गई जो ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं थी। यानी लगभग 600 सालों के बाद, 400 सालों के, 600 सालों के बाद ये देखने को मिला कि सभा और समिति ताकतवर हो गई। अब राजा अपनी मनमानी नहीं कर सकता था। It means authoritarian behaviour of king was challenged by, challenged by sabha and samiti as a advisory council. वो एडवाइजरी काउंसिल थी तो राजा को उनको जवाब देना पड़ता था, इसीलिए ये सिस्टम निकल के आया और इस समय सभा और समिति सबसे ज़्यादा ताकतवर हो गई। आपको इसमें दो ही चीज़ें याद रखनी है, जो कॉन्सेप्ट सबसे पहले आए हैं, जैसे महाराजा धीराज पहली बार आया है, फर्स्ट टाइम, ये याद रखना है। जन और जनपद का कॉन्सेप्ट आया है, ये भी पहली बार आया है। आगे चल के देखेंगे तो यहाँ एक नहीं बहुत सारे महाजनपद बनने वाले हैं। जनपद तो बहुत सारे थे, जनपदों की संख्या तो लगभग सौ से भी ज़्यादा बन गई थी, लेकिन बाद में इसके बाद जनपदों की संख्या केवल सोलह हो गई थी महाजनपदों की, और उन सोलह महाजनपदों ने भारत पर पॉलिटिकली बहुत कुछ काम किया, इसलिए उस पीरियड को हम लोग महाजनपद काल या महाजनपद पीरियड भी कह देते हैं। ठीक है, तो हमने देखा पॉलिटिकली क्या चेंज हुआ, ऋग्वैदिक पीरियड में पॉलिटिकली क्या हो रहा था और पोस्ट वैदिक में जाकर के क्या क्या चेंजेस हो गए, ये हम लोगों ने समझने की कोशिश की। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, धार्मिक रूप से देखते हैं। हम्म। ऋग्वैदिक पीरियड में नेचर की पूजा की जाती थी, यानी प्रकृति की पूजा की जाएगी, प्रकृति की पूजा की जाएगी। ठीक है, और जो प्रकृति की पूजा है, ये जो प्रकृति की पूजा है, इस पूजा के तहत सबसे प्रमुख देवता कौन होंगे? इंद्र, वरुण, क्योंकि इंद्र किसका देवता है? वर्षा का। वरुण किसका है? वायु का। और अग्नि, आग का देवता। जिन प्राकृतिक चीजों से लोग डरते थे उन्हीं प्राकृतिक चीजों की पूजा करते थे। तो ऋग्वैदिक काल में अगर हम कहें तो प्रकृति पूजक समाज पाया जाता था। There was nature worshipper society during Rig Vedic period because people were afraid of natural calamity.
तो नेचुरल जो क्लाइमेटी थी, नेचुरल डिजास्टर थे, उनसे लोग बहुत डरते थे। जैसे तूफान आने से, बाढ़ आने से, आग लगने से। प्राकृतिक जंगल में आप रहेंगे, प्राकृतिक चीज़ों से डरना ही पड़ेगा। तो लोग इन प्राकृतिक चीज़ें मानते थे कि अगर हम प्राकृतिक चीज़ों की पूजा करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, तो शायद ये प्राकृतिक चीज़ें, नेचुरल चीज़ें हमको हार्म नहीं पहुंचाएंगी, ये हमको हार्म नहीं पहुंचाएंगी। तो प्राकृतिक चीज़ें हार्म नहीं पहुंचाएंगी, इसी कारण से प्रकृति की पूजा व्यवस्था यहाँ पर प्रारंभ हुई। याद रखेंगे, प्रकृति के इन सारे तत्वों में से किसी की भी मूर्ति नहीं बनाई जा सकती है, इसलिए हम ये कहेंगे इस व्यवस्था में मूर्ति पूजा नहीं थी, मूर्ति पूजा का कोई भी अस्तित्व यहाँ पर नहीं था। समझ गए? तो मूर्ति पूजा का हमको कुछ भी सेगमेंट यहाँ से देखने को नहीं मिलता है। तो idol worship was not there Rigvedic काल में, नेचर वर्शिप वाज देयर, प्रकृति की पूजा होती थी। एंड नेक्स्ट वन वाज, अब हम देखते हैं पोस्ट Vedic Period के आते आते क्या क्या चेंजेस देखने को मिले। देखिए, प्रकृति से हम क्यों डरते थे? क्योंकि प्रकृति लोगों को हार्म कर सकती थी। अब यहां पर एक नया कॉन्सेप्ट निकल के आया पोस्ट Vedic Period में, इस प्रकृति को, संसार को जो बनाने वाले हैं, इस सृष्टि के निर्माता के रूप में, ठीक है ना, इस सृष्टि के निर्माता के रूप में कुछ देवताओं के नाम आए। उनको कहते थे ब्रह्मा, विष्णु और महेश। ये आया कि इन लोगों ने संसार की सृष्टि को बनाया है। अब देखिए, ये सब क्रिएटर हैं, ये सब क्रिएटर हैं। ब्रह्मा है, ऑलमाइटी, विष्णु क्रिएटर, महेशा, ये सब संसार को बनाने वाले हैं, संसार को चलाने वाले हैं। तो जब लोगों को लगता था कि अगर ये क्रिएट करने वाले हैं तो निश्चित ही हवा, पानी और आग को बनाने वाले भी यही होंगे कि ये भी संसार के तत्व ही हैं। तो वो कहते थे कि संसार के जिन प्राकृतिक तत्वों से हम लोग डरते हैं, उन प्राकृतिक तत्वों को बनाने वाले देवता हैं, वो अलग हैं। उनका नाम है ब्रह्मा, विष्णु और महेश। और ये ब्रह्मा, विष्णु और महेश को ही त्रिदेव कहा गया। और त्रिदेव का जो कॉन्सेप्ट है उसमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश आते हैं। अब इनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, इस बारे में प्रश्न आता है, तो इनको कहते हैं सेल्फ इनकार्नेटेड। इसका मतलब है कि ये स्वयंभू हैं, स्वयंभू, सेल्फ ओरिजिनेटेड। यानी आप कभी भी ब्रह्मा, विष्णु और महेश के लीनेज या फैमिली के बारे में नहीं बता सकते हैं। ये स्वयंभू हैं, ये स्वयं उत्पन्न हुए हैं, है ना। तो ये स्वयंभू हैं, इन स्वयंभुओं को त्रिदेव कहा गया। और इसी त्रिवेद, त्रिवेद के अलावा हमको यहाँ पर धार्मिक रूप से कुछ बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले। जैसे आश्रम व्यवस्था देखने को मिली, संस्कार देखने को मिले, पुरुषार्थ देखने को मिले, यजन्स देखने को मिले और मैरिज पैटर्न, विवाह की पद्धतियां भी इस समय बहुत सारी उत्पन्न हुई जिन्हें हमें समझना है। तो आप समझ गए, इस काल में सबसे ज़्यादा चेंजेस धार्मिक रूप से और सांस्कृतिक रूप से देखे गए, क्योंकि धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से जो भी चीज़ें यहाँ पर उत्पन्न हुई हैं उन्हीं से हम ये समझ पाएंगे कि किस प्रकार से कौन-कौन से परिवर्तन आए। और जब परिवर्तन आते हैं तो हमको उनके बारे में फैक्ट भी पता होना चाहिए कि परिवर्तन कौन सा हुआ, कैसे हुआ, क्या कॉन्सेप्ट था उसका, ये सब हमको पता होना चाहिए। तो अब हम एक एक करके देखेंगे इस समय जो चेंजेस आए उनमें पहला है आश्रम सिस्टम, आश्रम व्यवस्था। आश्रम व्यवस्था क्या है पहले इसको समझते हैं, ध्यान से सुनिएगा। वैदिक परंपरा के अनुसार व्यक्ति के जीवन को 100 वर्ष का मान करके उसके चार अलग-अलग भागों में बांट दिया गया है और जिन भागों में उसको बांटा गया है हर भाग के लिए, हर सेगमेंट के लिए ड्यूटीज निर्धारित कर दी गई हैं, कर्तव्य बना दिए गए हैं। तो वैदिक काल में व्यक्ति के जीवन को 100 वर्ष का मान करके उसके समस्त जीवन को चार अलग-अलग खंडों में डिवाइड, विभाजित कर दिया गया है। प्रत्येक खंड के लिए कर्तव्य निर्धारित कर दिए गए हैं और इन्हीं खंडों को आश्रम कहा जाता है और इन्हीं खंडों को हम लोग आश्रम के नाम से जानते हैं।